नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल mathsaddasaran में। आज हम देखने वाले हैं SK jha सर का रेलवे ग्रुप डी का वॉल्यूम थ्री का टेस्ट योर सेल्फ का प्रैक्टिस सेट छः और इसमें एक टेस्ट योर सेल्फ बचा है, उसको भी हम देख लेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के क्लास को शुरू करते हैं। और क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी आप सभी के लिए एक बहुत बड़ा मेगा कॉम्बैट लेके आया है, एसएससी मेगा कॉम्बैट, जो कि बिल्कुल फ्री है। इसके लिए किसी प्रकार का आपसे चार्ज नहीं लिया जा रहा है, इसका इनरोलमेंट फ्री है। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जब आप इसमें जब इनरोल करेंगे तो हमारा रेफरल कोड SARAN10 जो है आप ज़रूर लगाएं, SARAN10 लगाइएगा, आपका इनरोल फ्री हो जाएगा। अब ये एसएससी मेगा कॉम्बैट कब होने वाला है? ये आपका कल यानी कि 13 मार्च 2022 को दोपहर के ठीक 12 बजे होने वाला है। और ये बिल्कुल सीजीएल प्रीलिम्स के लिए फोकस्ड किया हुआ है। इसके साथ ही 60 क्वेश्चन आपको 60 मिनट के लिए मिलेंगे और 100 टॉप रैंकर को एक्साइटिंग विन जो है, जितने भी exciting gadget and gift voucher मिलने वाला है। अगर आप टॉप 100 में आते हैं तो आपका देखिए क्या क्या मिलने वाला है। एक है डेल का लैपटॉप है, साथ ही साथ सैमसंग का मोबाइल है, बोट का स्मार्ट वॉच है, जेबीएल का स्पीकर है, गूगल, गूगल होम मिनी है और साथ ही साथ अमेजन का गिफ्ट वाउचर भी है जो कि बिल्कुल फ्री है। आप इनरोल करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और रेफरल कोड जो है हमारा SARAN10 use करेंगे। अब अगर हम बात करें, आप बोलेंगे कि हम एसएससी मेगा कॉम्बैट क्यों दें, ये आपका सवाल है। तो ये आप इसलिए दें क्योंकि ये जो कॉम्बैट है, एसएससी कॉम्बैट जो है बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पे है, यानी कि सीजीएल को मेन फोकस करके बनाया गया है। बिल्कुल सीजीएल प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन सेट होगा। उसके साथ ही आपको क्या होता है, एक तो इनरोलमेंट फ्री है, उसके बाद गिफ्ट ही गिफ्ट है। तो टॉप 100 रैंकर को क्या मिलने वाला है, एक्साइटिंग रिवार्ड मिलने वाला है, गिफ्ट वाउचर मिलने वाला है। उसके साथ टॉप 3000 रैंकर को 100% स्कॉलरशिप मिलने वाला है। और ये जो है कॉम्बैट बिल्कुल बाइलिंगुअल में है, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में आप दे सकते हैं, जिसमें आप, अ, सक्षम हैं। ठीक है, तो इसे आपको ज़रूर देना है। कल 12 बजे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमारा रेफरल कोड SARAN10 जरूर इस्तेमाल करें, सारण में सभी कैपिटल में है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के क्लास को शुरू करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला प्रश्न है कि वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? तो वैदिक आर्यों का जो प्रमुख भोजन था ये जौ और चावल था। क्या था? जौ और चावल था। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये रिवीजन पर्पज से मैं आप सभी को लेके लिए लेके आया हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसकी विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी? तो किसके विफलता के बाद, यानी जब असहयोग आंदोलन विफल हो गया था तब जाके स्वराज पार्टी को बनाया गया था। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग लाइक जरूर करें। अगला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तो ये तक्ष चंद्रगुप्त जो था ये तक्षशिला से संबंधित था। किससे? तक्षशिला। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मानव विकास सूचकांक किसने विकसित किया था? तो मानव विकास सूचकांक जो है ये महबूब उल हक ने किया था। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि एक रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो एक रुपया के नोट पे बात की जाए तो वित्त मंत्रालय के सचिव का हस्ताक्षर एक रुपया के नोट पे होता है। याद रखिएगा, एक रुपया के नोट पे गवर्नर का सिग्नेचर नहीं होता है, वित्त मंत्रालय के सचिव का सिग्नेचर होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि क्या होती है? तो भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की जो पदावधि होती है ये छः वर्ष होती है या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो जाए। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि एक व्यक्ति पंचायत का चुनाव लड़ सकता है यदि उसने पूर्ण कर लिया हो। तो पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए आपको 21 वर्ष कम से कम आयु चाहिए। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर भारत का अटॉर्नी जनरल जो है ये परामर्श देता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नौ में है कि निम्नलिखित में से कौन सा नस्ल गाय की नहीं है? यानी गाय का नस्ल नहीं है, मालवी, बाचौर, कांकरेज, सुरती। तो देखिए सुरती जो होता है ये गाय का नस्ल नहीं होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सबसे पहला सफल आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो सबसे पहले सूती का जो कारखाना था ये आपका मुंबई, अभी मुंबई हो गया, पहले क्या था? बम्बई था, तो बम्बई में किया गया था। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा ग्रामीण, ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य की बात की जाए 2011 के अनुसार तो ये हिमाचल प्रदेश है। कहाँ कौन है? हिमाचल प्रदेश है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो म्यांमार की मुद्रा जो है ये क्यात है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए, रुपया तो अपना इंडिया का है, अमेरिका का डॉलर है, टका जो है बांग्लादेश का है। चलिए नेक्स्ट, भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन सी है? तो भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहला महिला की बात की जाए तो आशा पूर्णा देवी हैं। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन कहाँ स्थित है? तो राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन जो है ये आपका हैदराबाद में स्थित है। तो ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की बात की जाए तो ये आपका पटियाला में स्थित है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि गुड़ महोत्सव, गुड़ महोत्सव 2021 किस राज्य में मनाया गया है? तो गुड़ महोत्सव जो होता है ये आपका उत्तर प्रदेश में मनाया गया है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। Next, stargazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये पुस्तक रवि शास्त्री जी लिखे हैं। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है, थोड़ा सा नीचे कर लें कि हाल ही में सरकार ने राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत फंड प्रबंधन में एफडीआई सीमा उनचास परसेंट से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया? तो एफसीआई की बात की जाए, एफडीआई की, तो उनचास परसेंट से बढ़ा के कितना कर दिया गया है? तो चौहत्तर परसेंट कर दिया गया है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में भालिया किस्म के गेहूं की पहली खेप को किस राज्य से केन्या और श्रीलंका को निर्यात किया गया है? तो ये भालिया किस्म की गेहूं ये गुजरात है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा कि पहली खेप गुजरात राज्य से केन्या और श्रीलंका को क्या किया गया है? निर्यात किया गया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के भीम यूपीआई सेवा को अपनाने वाले विश्व का पहला देश कौन बना है? तो ये भीम यूपीआई को अपनाने वाला देश जो बना है ये भूटान जो है, भारत के भीम यूपीआई को क्या कर लिया गया है? अपना लिया है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक समान त्वरित गति के लिए वेग समय ग्राफ होता है। एक समान त्वरित के लिए वेग समय ग्राफ क्या हो जाता है? ये आपका एक सरल रेखा होता है। क्या होता है? सरल रेखा होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कि एक प्रयुक्त बल तथा पिंड का विस्थापन एक दूसरे से 90 डिग्री पर बनता हो तो किया गया कार्य क्या हो जाएगा? जब 90 डिग्री पे बनेगा तो W बराबर क्या होता है? एफ एस कॉस थीटा। तो कॉस 90 डिग्री का मान क्या हो जाता है? कॉस 90 डिग्री का मान जीरो हो जाता है। तो ये पूरा को क्या कर देगा? जीरो कर देगा। तो ये क्या हो जाएगा? किया गया कार्य शून्य हो जाएगा। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि 0.1 किलोग्राम वजन की एक गेंद को स्थिर स्थिति से गिराया जाता है। जब यह 2 मीटर की दूरी से गिरती है तो गुरुत्वाकर्षण के बल से लगने वाले कार्य कितना हो जाएगा। देखिए यहाँ पे द्रव्यमान की बात की जाए तो m कितना दिया है, 0.1 दिया है। अगर दूरी की बात की जाए, अगर हम h की बात करें तो ये कितना दिया है, 2 मीटर दिया है। हमारे पास g का मान यहाँ पे गिवन है कि g बराबर 9.8 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए जब गुरुत्वाकर्षण बल लगने से गेंद द्वारा होने वाला कार्य क्या हो जाएगा, ये 2 मीटर की ऊंचाई की गेंद पर क्या हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जब स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा तो कार्य बराबर क्या हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा यानी कि पोटेंशियल एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी बराबर क्या होता है, ये होता है एम जी एच। ये क्या होता है, एम जी एच। एम हमारा कितना दिया है तो 0.1 दिया है, तो 0.1। जी हमारा दिया है 9.8, तो 9.8 और एच हमारा दिया है 2 मीटर, तो 2 मीटर। अब इसको गुना कर लेंगे, नौ दूना अठारह, यानी कि नौ दूना अठारह, इसको आ, ये जो है 0.1, इसको गुना करेंगे आठ दूना सोलह के छः हाथ में एक, नौ दूना अठारह एक उन्नीस, उन्नीस पॉइंट सिक्स को अगर 0.1 से गुना करेंगे तो हम कह सकते हैं कि ये हो जाएगा 1.96 जूल। क्या हो जाएगा, 1.96 जूल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना है। डब्ल्यू एच क्या नाम है, पोटेंशियल एनर्जी बराबर कार्य होता है तो कार्य बराबर क्या, डब्ल्यू बराबर पोटेंशियल एनर्जी ही होगा, जो कि एम जी एच के बराबर हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 1.96 जूल। चलिए अगला प्रश्न है कि कभी-कभी मोड़ पर मुड़ते समय कार पलट जाती है। जिस समय कार पलटती है उस वक्त क्या होता है, अंदर की ओर का पहिया पृथ्वी से पहले उठता है, बाहर की ओर का पहिया पृथ्वी से पहले उठता है, या दोनों पहिए एक साथ पृथ्वी से उठते हैं, या दोनों में से कोई भी पहिया पृथ्वी से पहले उठ जाता है। देखिए क्या होता है, अगर आप स्पीड गाड़ी चलाइएगा तभी पलटेगा, बात सिंपल सी बात है। अगर आप स्पीड गाड़ी लेके आइएगा और गाड़ी को मोड़िएगा तो अंदर वाला पहिया क्या होगा, पृथ्वी से पहले क्या हो जाएगा, पहले पृथ्वी से उठ जाएगा, जिसके कारण वो क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। तो अंदर की ओर का पहिया पृथ्वी से पहले उठेगा, जिसके कारण कार क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि सापेक्ष घनत्व डैश के बराबर होता है। तो सापेक्ष घनत्व जो होता है ये पदार्थ का घनत्व बट्टा पानी का घनत्व होता है। क्या होता है, पदार्थ का घनत्व बट्टा पानी का घनत्व सापेक्ष घनत्व होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि यदि टी वन दिल्ली में पानी का क्वथनांक है और टी टू शिमला में पानी का क्वथनांक है तो टी वन और टी टू के बीच सही संबंध क्या होगा? सही संबंध क्या होगा? तो देखिए दिल्ली का क्वथनांक टेम्परेचर अलग है, शिमला का अलग है, तो हम कह सकते हैं कि दिल्ली में ज़्यादा यानी कि टी वन जो होगा ये ज़्यादा होगा टी टू से, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकता है क्योंकि वायु दाब में वृद्धि क्या हो जाती है? तो क्वथनांक देखिए प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से क्यों पकता है? क्योंकि वायु दाब में वृद्धि क्या हो जाती है, क्वथनांक बढ़ा देता है। जब क्वथनांक बढ़ेगा तो भोजन तेजी से पक जाएगा, तो ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित को मिलान करना है, इन सभी को मिलान करना है, ठीक है। अब मिलान करना है। अब देखिए रेडियो तरंग क्या होता है, तो रेडियो तरंग जो होता है ये आप एक तरह का कह सकते हैं कि सेलुलर फोन की तरह रेडियो तरंग होता है, ठीक है। सूक्ष्म तरंग की बात की जाए तो सूक्ष्म तरंग की बात की जाए तो ये विमान नेविगेशन में इस्तेमाल रडार प्रणाली कह सकते हैं सूक्ष्म तरंग। अवरक्त किरण की बात की जाए तो अवरक्त किरण की अगर हम बात करते हैं तो अवरक्त किरण क्या हो जाएगा, घरेलू इलेक्ट्रॉनिक्स के रिमोट के स्विच जो हो जाएगा ये अवरक्त किरण हो जाएगा। और गामा किरण की बात की जाए तो ये आपका कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए जो दवा उपयोग होता है वो क्या हो जाएगा, गामा किरण। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि लेंस में नाभिकीय बिंदु अथवा फोकस पॉइंट और दृष्टि केंद्र या ऑप्टिक सेंटर के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? तो उसे फोकल लेंथ या नाभीय नाभीय लंबाई कहा जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक चुंबक के ध्रुव क्या होते हैं? तो चुंबक के ध्रुव जो होते हैं, चुंबक के ध्रुव को अलग नहीं किए जा सकते, अलग किए जा सकते हैं, अलग अलग प्रयोग में लाए जा सकते हैं, चुंबक को तोड़कर अलग किए जाते हैं। तो चुंबक के ध्रुव यानी पोल्स को आप अलग नहीं कर सकते हैं, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, कि प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों में प्रयोग किया जाता है, जैसे टेलीविज़न डैश को छोड़ती है। तो टेलीविज़न क्या करती है, रेडियो तरंगे को छोड़ती है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सुझाव दिया था कि तत्वों के प्रतीकों का निर्माण तत्व के नाम के एक या दो अक्षरों से किया जा सकता है? तो ये बर्जिलियस ने इसका सुझाव दिया था। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सी खोज विज्ञान के क्षेत्र में एक बड़ी सफलता के रूप में मानी जाती है?
तो प्रोटीन रेजिस्टेंट और कोलेस्ट्रॉल के स्तर के बीच के लिंक, या गुरुत्वाकर्षण तरंग का पता लगाना, या केरल में चार नई मछली की प्रजातियां, या भारत के पश्चिमी तट के दो लाभदायक काई प्रजातियां। तो देखिए गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना ये क्या बहुत बड़ी आ, क्या नाम है सफलता के रूप में मानी जाती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि किसी विलयन का पीएच उसकी डैश की सांद्रता सांद्रता पर निर्भर करता है। तो उसकी हाइड्रोनियम आयन पर निर्भर करता है। किसी भी विलयन का पीएच जो होता है उसके हाइड्रोनियम आयन पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, आधुनिक आवर्त सारणी के निम्नलिखित समूहों में से किसमें नोबेल गैसों को रखा गया है? तो नोबल गैसों को आधुनिक आवर्त सारणी के 18 समूह में रखा गया है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि क्या बेकिंग सोडा रासायनिक रूप से बेकिंग पाउडर से अलग होता है? तो बिल्कुल हाँ अलग होता है, क्योंकि बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट है, जबकि बेकिंग पाउडर सोडियम बाइकार्बोनेट और टार्टेरिक अम्ल का मिश्रण होता है। तो कह सकते हैं कि ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि जब लेड नाइट्रेट का एक अणु गर्म किया जाता है तब क्या होता है? तब NO2 gas के दो मूल क्या होते हैं, NO2 gas के दो मूल उत्पन्न हो जाते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। एल्डिहाइड के लिए गलत विकल्प चुनना है। तो एल्डिहाइड क्या होता है? तो aldehyde C two H five C O H propanal propaldehyde होता है, C H three C O H ethanol, C H C O H methanol formaldehyde, C three H seven C O H butanal, यानी कि गलत विकल्प चुनना है। तो हम कह सकते हैं सी एच सी ओ एच यानी कि यही क्या हो जाएगा, गलत ऑप्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला है कि P four O ten plus H two O H four H three P O four समीकरण पर ध्यान दें, इस अभिक्रिया में जल के आवश्यक कण कितने होंगे? तो इस अभिक्रिया में जल के आवश्यक कण की बात की जाए तो जल के आवश्यक कण आपका छः होंगे। कितने होंगे? छः होंगे। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हमारा दंत वलक डैश से बना होता है। तो हमारा दंत वलक जो होता है ये कैल्शियम फास्फेट से बना होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रक्त का कौन सा घटक भोजन, CO2 और नाइट्रोजन युक्त कचरे का पर, परिवहन करता है? तो ये प्लाज्मा जो होता है ना, रक्त का प्लाज्मा जो होता है ये भोजन, CO2 और नाइट्रोजन युक्त कचरे को क्या करता है, परिवहन करता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि रक्त शरीर में क्या कार्य करता है?
तो रक्त जो है शरीर के सारे सारे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाता है कौन? रक्त। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा कि रक्त शरीर में सारे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि निषेचित अंडा निषेचित अंडा युग्म डैश की परत में समाविष्ट हो जाता है। तो निषेचित अंडा युग्म की बात की जाए तो ये गर्भाशय की परत में समाविष्ट हो जाता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, महिला रोगाणु कोशिका यानी कि जर्म सेल में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो गुणसूत्रों की संख्या कितना होता है? तेईस होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। और ये अंतिम क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर पारितंत्र है? तो स्थिर पारितंत्र की बात की जाए तो ये महासागर जो है ये स्थिर पारितंत्र होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।